मीडी यानि महाराष्ट्रे इंडर्स्री डेवलोप्मेंट इंस्टिटूट आपके लिए ला रहा है शूलेज मैनुफेक्चिरिंग बिजनेस पर एक इंडर्स्रीयल डॉक्युमेंटरी शूलेज का इस्तेमाल जूतों को टाइट या लूस करने के लिए किया जाता है जिस वज़े से अपने पर शूज में अच्चे से बैठ सके शूलेज ये अलग-अलग रंगों में या शेप में पाए जाते हैं फूट वेर की मांग दिन बदिन बढ़ रही है इस वज़े से शूलेज बनाना ये एक उत्तम व्योसाय साबित हो सकता है रौ माटेरियल्स, कोटन, रियाउन और पॉलिष्टर यान, एसेटेक्ट फिल्म एंड, मेटल स्क्रिप्स, प्लांट एंड मशनिरीज, शूलेस वाइनिंग मशीन, शूलेस ब्रेडिंग मशीन, टैपिंग मशीन, प्रोसेस सबसे पहले कॉटन या पॉलिष्टर के यान, शूलेस वाइनिंग मशीन को आटेच करते है, बाद में कॉटन या पॉलिष्टर यान की एक बाजू बॉबिन पे वाइन्ड की जाती है बाद में लेज की थिकनेस के अनुसार 15-20 बॉबिन ब्रेडिंग मशिन को एटेच किये जाते है बाद में ये बॉबिन स्पाइरल फॉर्म में लपेट कर उनके ब्रेड्स बनाए जाते है आगे तैर हुए ये ब्रेड्स टैपिंग मशिन में रखे जाते है इन मशिन में ब्रेड्स के दोनों साइट पे स्ट्रिप्स लगा के कट किया जाता है तो इस प्रकार आज हमने शूलेस बैनेफेक्टरिंग बिजनेस पर जानकारी हासिल की ये बिजनेस शुरू करने के लिए आपको किसी भी प्रकार की एक्सपर्ट अडवाईस की ज़रूरत हो तो आप स्क्रीन पर दिये हुए दोनों वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो या नंबर पर संपर्क भी कर सकते हो एसे ही नए नए बिजनेस आइडियाज के लिए आप हमारे यूटूब चैनल मीडी उद्योग विश्व को सब्सक्राइब करे और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करे वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेर करना न बोले